जय हिंद दोस्तों, जवानों के लिए खुशखबरी, एक बड़े नियम में बदलाव, यानी कि आप एनुअल लीव पे हो या सीएल पे हो, आप, आपके साथ कुछ भी अनहोनी होती है तो उसका मिलेगा लाभ। ये एएफटी ने सीधा आदेश दिया है एमओडी को। आखिर ये कब हुआ, यानी मैं आपके साथ ये चीज, आ, एएफटी का एक लेटर साझा कर रहा हूं, एक न्यूज साझा कर रहा हूं। उसमें रेजिमेंट ऑफ आरटी के हवलदार हरजीत सिंह, जो रेजिमेंट ऑफ आरटी के थे, छुट्टी पर थे और छुट्टी से आते समय उनके साथ एक इंसिडेंट होता है और इंसिडेंट होने के बाद उन्हें डिसेबिलिटी pension के लिए जूझना पड़ता है, कोर्ट ऑफ इंक्वायरी होती है, यानी उसके बाद रिकॉर्ड उनको नहीं देता, पीओआर नहीं देता है, आर्मी हेडक्वार्टर नहीं देता है, फिर वो एएफटी के शरण में जाते हैं, फिर उन्हें न्याय मिलता है। आखिर मामले को जरा बारीक से समझते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं, गुड, गजब का फैसला, हम इसका स्वागत करते हैं। और ये सोल्जर, आपका नाम मैंने बताया हरजीत सिंह है, ये छुट्टी पर थे और सीएल पर थे और सीएल से जब छुट्टी वापस आ रहे थे तो ट्रेन में चढ़ते समय इनके साथ इंसिडेंट होता है और बड़ा मुश्किल से वो गंभीर अवस्था में जाके अपना इलाज कराते और यूनिट में पहुंचते। जब यूनिट उसको कोर्ट ऑफ इंक्वायरी करती है तो अट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस, आ, उनके लिए सिफारिश करती है यूनिट, और वो जब रिकॉर्ड में भेज देती है, रिकॉर्ड इसको रिजेक्ट कर देता है, यानी मेडिकल बोर्ड भी रिजेक्ट कर रहा है, रिकॉर्ड भी रिजेक्ट करता है। फिर इस केस को आर्मी हेडक्वार्टर रिव्यू के लिए भेजा जाता है, आर्मी हेडक्वार्टर भी उसको रिजेक्ट कर देता है। अब जिसको 100% डिसेबिलिटी हो और उसको लाभ ना मिले तो जीवन तो उसका ऐसे ही गया। तो फिर अब मामला यहां से बदलता है और वो जाते हैं एएफटी की शरण में और एएफटी की शरण पकड़ते हैं और वहां पर मिलते हैं जस्टिस धर्मचंद चौधरी और एयर मार्शल मानवेंद्र सिंह, जो कि उनके लिए भगवान साबित होते हैं दोस्तों। फिर उन्होंने इस केस को बारीकी से अध्ययन किया और उस केस के बारे में क्या न्याय दिया, जरा हम बात करते हैं। उन्होंने लिखा है soldier injured on leave in incidence of service AFT. उन्होंने कहा the armed forces tribunal AFT has ordered the Defence Account Department to release the disability pension as well as constant attendance of allowance of a, उन्होंने लिखा है bed 100% quadriplegic soldier who had suffered disability on the process getting a railway ticket to travel back on duty. यानी एक जवान जब वो सीएल पे था लेकिन उसने यूनिट में आने के लिए टिकट अपना करा लिया था और ट्रेन में इंसिडेंट हुआ, इसका मतलब वो ऑन ड्यूटी है, उसको अट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस माना जाएगा। इसके बाद होता क्या है, the statutory court of inquiry conduct by the military authority after incident declare the disability as attributable to military service, और वो छुट्टी काट के कोर्ट इंक्वायरी में साबित हो जाता है। The authorities had rejected the claim on the pretext that the disability had no link with military service. और ऊपर वाली जो अथॉरिटीज होती है, चाहे वो रिकॉर्ड हो चाहे आर्मी हेडक्वार्टर हो, इसको रिजेक्ट कर देती हैं कि ये एट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस नहीं है, इसको हम कोई लाभ नहीं दे सकते हैं।
Setting aside the rejection order issued by the army authorities, the Chandigarh bench of AFT comprised Justice Dharamchand Chaudhary and Air Marshal Manvendra Singh has held that the process of railway relation for going back to military unit fall within the definition of incident of service under the rule, therefore is attributable to military service. उन्होंने कहा है कि उसने टिकट करा लिया था, ड्यूटी पर वापस आ रहा था, वो ड्यूटी पर माना जाएगा और उसको अट्रीब्यूटेबल टू मिलिट्री सर्विस दिया जाएगा और उसको पूरे लाभ मिलेंगे। और इस केस को उन्होंने देखा और वो बंदा आप समझते हो गुरदासपुर डिस्ट्रिक्ट पंजाब के रहने वाले थे, और किस तरह न्याय मिलता है और किस तरह न्याय के साथ अन्याय होता है। न्याय के साथ अन्याय होता है हमारे नियमों के अनुसार। आर्मी हेडक्वार्टर उसके बारे में नहीं सोच सकता है कि हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी रिकॉर्ड नहीं सोच सकता है, क्योंकि वो कोई ना कोई छोटे मोटे कानून का सहारा लेके आते हैं। और ऐसे घटिया कानूनों को बदलने के लिए एएफटी में जवानों को आजकल बहुत जाना पड़ता है। और फिर एएफटी ने सीधा एमओडी को आदेश दिया है और आर्मी हेडक्वार्टर को दे दिया है, ये सिमिलर ग्राउंड है और आप इसको हंड्रेड परसेंट डिसेबिलिटी दोगे तब इसका ये फायदा होता है। ये है आजकल हो रहा है, आपको जागना होगा, समझना होगा अपने हक के लिए। धन्यवाद दोस्तों।